नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का एक वार फिर से आपके अपने यूटूब चेनल एक्जाम स्टूडियो पे दोस्तों आज हम इस वीडियो में SSB Head Constable Ministerial Head Constable और ASI के Second Paper की बात करेंगे जिसके अंदर ASI और Head Constable का Paper सेम ही होगा तो दोस्तों काफी कमेंट्स हमारे पास आ रहे हैं कि डियर यूटूब टीम हमें Second Paper की तैयारी करवा दीजिए तो दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बताना चाहूंगा कि Second Paper की ऐसे यूटूब पर तैयारी नहीं होगी क्योंकि इसका कारण यह है कि जितना आप इसकी practice करोगी उतने आपके अच्छे marks आएंगे क्योंकि इसमें क्या-क्या topic है सबसे पहले वह हम आपको बता देते हैं हमने पहले भी बताया था चलो फिर से बता देते हैं इसमें आपसे चार टोपिक पर क्यूसर पूछे जाएंगे, पहला होगा आपका एसे राइटिंग, प्रेसिस राइटिंग और लेटर राइटिंग तदा कॉम्प्रिहेंसन, ये चार चीजें आपसे एक्जाम में पूछे जाएंगी, पर ते एक चीजें यहां से 25-25-25 नमर क होगी, टोटल आपका पेपर जो सेकिंड होगा, उसका 100 मार्क्स का पेपर होगा, ये चार क्यूसर उसमें पूछे जाएंगे, तता जैसे की ऐसे राइटिंग हो गया, तो आपको वैसे तो ओप्सन मिलेंगे, कम से कम आपको दो, तीन या चार आपको मिलेंगे, उसमें से आपको एक छाटकर, जो आपको अच्छा लगे, वैस छाटकर आपको लिखना पड़ेगा, तो दोस्तो हम इस वीडियो में आपको सिरफ इतना इसका प्रारूप बता देते हैं, कि किस परकार से आपको लिखना पड़ेगा, जितने जादा आप प्रैक्टिस करोगे, उतने जादा आपके अच्छे माक्स आएंगे, और बता देते हैं, कि आपको क्या-क्या सावधानी रखनी पड़ेगी, आपको कहां से तैयारी करनी पड़ेगी, किस चीज की तैयारी करनी पड़ेगी, कैसे आपको लिखना पड़ेगा, वो सारी चीजे हम आपको इस वीडियो मे बता देंगे तो दोस्तों वीडियो को साथ अंते तक बने रहिए और अंते तक अच्छे से सुनें अच्छे से ध्यान लगा कर देखें तो चलिए दोस्तों सबसे पहले एसे राइटिंग की बात कर लेते हैं पहले पर्सन की किस तरीके से आपसे एक्जाम में पूछा जाएगा तो यहाँ पर थोड़ा सा हमने एक्जामपल उठाने की कोशिस की है जैसे कि आपसे पूछा जाएगा कि निमिल लिखी तवी कल्प में से किसी एक पर निमंद लिखें कम से कम धाय सो सब्दों में तो वहाँ पर जो भी आपसे पूछा जाए उतने सब्दों में आपको लिखना पड़ेगा तो जैसे कि आपसे आपको ओप्शन दे दिये जाएंगे कि परधान मंतरी उजवल योजना पर लिखे मैं कि इन इंडिया पर ऐसे लिखे सवस भारत अभ्यान पर लिखे और बता देता हूं काफी बच्चे कमेंग्स करकर के पूछ रहे हैं कि कौन सी चीज हम हंदी में लिख सकते हैं और कौन सी चीज हम इंगलीस में लिख सकते हैं तो dear students इसमें दो टोपिक ऐसे हैं जिसका आंसर आपको शिरफ ही इंगलीस में देना पड़ेगा एक तो précise writing और एक comprehension यानि कि दो नमबर और चार नमबर पे जो चीज है उनका आपको सिरफ English में ही आंसर देना पड़ेगा आप इनका आंसर हिंदी में नहीं देख सकते और वैसे देखे तो ये टोपिक बहुती सरल टोपिक है आप आराम से इनका आंसर दे सकोगे इसका कारण भी हम इस वीडियो में आपको बताएंगे और essay writing और letter writing ये दो चीजे दो टोपिक है इनका आप आपको अच्छा लगे कि हम हिंदी में उत्तर दे तो आप हिंदी में देना आपको English में अच्छा लगता तो आप English में ये optional है जो language आपको अच्छी लगे लिखने में जो आपको अच्छे से समझ में आए उसमें आप लिख सकते हैं तो दोस्तो हम essay का थोड़ा सा आपको प्रारूप दिखाते हैं कि किस प्रकार से आपको लिखना पड़ेगा तो दोस्तो ऐसे लगबग थोड़ा सा current affairs मतलब जो current मुद्दे चल रहे होते हैं उन में से पूछा जाएगा तो उन पर आप थोड़ा सा नजर रखिए पढ़ते रहे जो भी योजना वगेरा है थोड़ा सा उनको अपनी नजरों से निकालते रहे तो आप अच्छे से इनको कर पाओगे जैसे कि यहाँ पर परदानमंत्री वाला topic हमने उठाया है तो आपको मतलब सारी चीजे इसमें detail से लिखनी पड़ेगी कि क्या यह चीजा जैसे कि PMUI एक नई योजना है जिसे नरेंदर मोदी जी भारत सरकार द्वारा शुरू क्या जा रहा है इस योजना के अंतरगत भारत सरकार पांच करोड BPL तो दोस्तो सभी चीजे हम पढ़ाएं इसमें बताएंगे तो आपको बहुत सारा समय लग जाएगा तो आप यहाँ से पढ़ लेना कि किस परकार से आपको लिखना है सारी चीजे और दोस्तो आपको इस परकार से जैसे टोपिक भी आप यहाँ पर पॉइंट बना कर भी इसमें लिख सकते हैं और थोड़ी सी और भैतर बनाने के लिए थोड़ी सी जैसे कि यहाँ पर इसमें क्या बजट अनुदान थे क्या वीती थी, क्या सायता थी इस परकार से आप छोटे छोटे इसमें बिंदू बना कर थोड़ा सा आप लिख सकते हैं तो ज़्यादा भैतर दिखाई देगा तो दोस्तो आप जैसा कि यहाँ पर देख रहे हैं इस परकार से आपको ऐसे लिखना पड़ेगा दोस्तो अगले क्यूसन में चलने से पहले मां आपको बता दूँ कि अगर आप एकजाम स्टूडियो पर पहली बार आए हैं कि जब हम next video SSB के विशाय में कोई भी डालेंगे तो आपके पास उसका notification आ जाएगा और सबसे पहले आप देख सकोगे तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगे तो like भी जरूर किजिए यहां से like और dislike का option मिलता है तो आपको अच्छा लगता है तो like कीजिए अच्छा नहीं लगता तो आप dislike कीजिए चले दोस्तो बात करते है प्रेसिस राइटिंग की किस प्रकार से आपको प्रेसिस राइटिंग लिखना है तो दोस्तो हमने पहले बताया था कि जो English वाला portion है वो बिल्कुल सरल है इतनी ज़्यादा उसमें घबराने की नहीं बात है तो प्रेसिस राइटिंग में सामने तो आपको करना क्या है कि आपको अच्छे से पूरा paragraph पढ़ना है जैसे कि यहाँ पर लग बग 12 से 13 लाइन में यह paragraph यहाँ पर दे रखा है तो इसमें आपको पढ़ना है कि किस topic पर दे रखा है क्या इस topic का title हो सकता है किस चीज़ पर बात कर रहा है तो पूरी चीज़े आप इसमें ध्यान से पढ़े और उसके बाद में इसमें क्या करना होता है कि जैसे कोई 3 line आपसे कोई दे और उसका एक line हमको बनानी होती है यनि कि precise writing का मतलब होता है संक्षित रूप तो हमको ये संक्षित करके इसको लिखना पड़ता है तो आप जैसे कि आपको 12 line मिलती है तो आप उसको लगबग 4-5 line में लिखने की कोशिस करें अच्छे से और सारी बाते उनी 5 line में कवर करें जो की 12-13 line में दी गई है तो आप ऐसा कुछ लिखें कि 12-13 line में जो कुछ बोल रखा है वो सिरफ आप 5-6 line में आप लिख दे तो इस टाइप से precise writing होता है आप precise writing लिखें और एक title लिखें कि किस पे यहां बात की जा रही है और दोस्तों बात करते हैं comprehension की comprehension तो हम अभी तक पढ़ते भी आई हैं और इतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं आने वाली है इसमें क्योंकि आपको comprehension में precise दिया जाएगा उस पे से अच्छे से आपको पढ़ना है और उसमें से question पूछे जाएंगे उसका answer आपको अपनी answer seat में लिखना है तो इस परकार से आप से comprehension पूछे जाएंगे जो की ज़्यादा difficult चीज नहीं है आप आराम से उसका answer कर सकते हैं तो दोस्तो इस परकार से आप comprehension देख रहे हो यहाँ पर भी एक paragraph दिया गया है आप जो भी paragraph आपको दिये जाएंगे उसको अच्छे से पढ़ना फिर उसको उसमें जो भी question नीचे दे रखेंगे उसको आराम से question को पढ़ना और paragraph में से उनके उत्तर आपको खोज कर अपनी answer seat में लिखना है इस परकार से आपका comprehension भी खतम होता है तो दोस्तो 25 नमबर का comprehension 25 का precise writing 25 नमबर का essay writing इस परकार से total 75 नमबर होगे और 25 नमबर का आपको मिलेगा letter writing तो letter writing में भी आपसे आप Hindi में लिख सकते हैं आप English में लिख सकते हैं जो आपका मन करे वैसे आप लिख सकते हैं letter writing भी हम अभी तक अपने 10th में 12 में भी लिखते आए हैं आपको कोई भी topic दिया दे दिया जाएगा जैसे कि आपके महले में बिजली नहीं आ रही है पिछले 2-3 दिन से तो आप बिजली विभाग को letter writing लिखे या फिर जैसे कि आपके सहर में सटको पर आवारा पसु घूम रहे हैं तो उसके लिए आप आवेदन करें आप letter writing लिखे तो किसी भी topic पर आपसे letter writing लिखवाया जा सकता है पर आपसे letter writing लिखवाया जा सकता है तो letter writing भी आप अच्छे से लिख सकते हैं तो second paper की इतना ज़्यादा difficult paper नहीं है बस आप एक तो जो करंट मुद्दे होते हैं यानि कि जो योजनाई है उनकी आप एक book ले लिजे और सभी को थोड़ा सा ध्यान से पढ़िए कि अगर ये topic एक्जाम में आता है तो हम इस पर कैसे लिखे आप सिरफ यह चीज सोचे और उस चीज को अच्छे से पढ़ें कि इस योजना का कब आरम हुआ था क्या इस योजना का उदद से है और क्या इससे जलता को लाब पहुच रहा है तो सभी चीजें आप उसमें अच्छे से सोचे और फिर आप उसको एक्जाम में भी अच्छे से लिख सकते हैं तो दोस्तो लेटर राइटिंग भी इतना difficult नहीं है आपको प्रारूप आना चीए फिर भी आप आराम से उसको सोच कर लिख सकते हैं तो दोस्तो आप पेपर फैस्ट की अच्छे से तैयारी करें अच्छे से जिके पड़ें अच्छे से math पड़ें और reasoning भी इतनी difficult नहीं आएगी आराम से आप reasoning भी कर सकतें और reasoning में अच्छे से पड़ें और in the English भी उसमें normal ही आएगी तो दोस्तो आराम से आप अभी से अपनी तैयारी शुरू कर दीजे आपका अच्छा स्कोर होगा तो दोस्तो हमारी तरब से आपको best of luck अच्छे से पड़ें और paper second के बारे में सिरफ हम इतना ही कहना चाहेंगे कि आप इसकी YouTube पर जैसे की essay writing हो गया तो जैसे की जो योजना है जैसे परधार मंत्री उजवला योजना क्या है तो आप इस परकार से YouTube पर लिख कर सर्च कर सकते हैं उसको भी आराम से अच्छे से वहां से वह ऐसे याद कर सकते हैं या फिर उसकी कोई book खरीद सकते हैं प्रोपर आपको YouTube पर paper second की तयारी कोई नहीं कराएगा तयारी सिरफ आपको ही करनी है हाँ paper fast के लिए आपको YouTube पर videos काफी मिल जाएंगे math के भी मिल जाएंगे reasoning के भी मिल जाएंगे gk के मिल जाएंगे लेकिन आप अपने तयारी को एक इसाब से एक way में लेकर चलिए कि हमको इस समय में ये पढ़ना है इस समय में ये पढ़ना है ताकि हमारा exam तक पूरा syllabus complete हो जाए जिसकी भी आपको कमी मैसूस होती हो जो किसी भी topic की उसको आप YouTube पर भी सर्च कर सकते है और आप book भी खरीच सकते है और आपने कहीं से coaching ली है तो आप वहाँ से भी अपना पढ़ सकते है तो दोस्तो मिलते हैं next video में कुछ जरूरी information के साथ अगर आपका कोई doubt है paper second के बारे में तो दोस्तो आप comment box में comment करके हमसे पूछ सकते हैं हम उसका reply आपका जरूर करेंगे तो दोस्तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद like करना ने भूले तथा आपने दोस्तों से जरूर share करे ताकि उनको भी जरूरी information मिल सके